हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका DGS CLASSES में। तो आज हम क्या बात करेंगे भाई, लास्ट टाइम तक, अभी तक सॉलिड स्टेट के अंदर हम बात कर चुके हैं भाई क्या क्लासिफिकेशन है, सॉलिड लिक्विड गैस क्या है, फोर्स ऑफ इंटरेक्शन क्या है। बच्चों अभी आप में से एक बच्चे ने पूछा कि सर थोड़ा सा बेसिक से चलिए, 11th में नहीं पढ़ा, आई थिंक डिस्पर्शन फोर्स जब पढ़ाई थी वहां ये समस्या आई थी। डिस्पर्शन फोर्स मैंने कहा था और एक बहुत ही लॉजिकल तरीके से समझाया भी था। इसको बड़े ध्यान से चलना है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, आराम आराम से पढ़ो। दिक्कत आएगी, दिक्कत नहीं आई तो फिर पढ़ाई क्या है भाई। दिक्कत आएगी उसे ओवरकम करोगे तभी तो चीजों को सीखोगे, नहीं तो क्या सीखोगे। आज का टॉपिक crystallography का है, बहुत मजेदार है, ध्यान से समझना और बहुत बेसिक लेकिन इंपॉर्टेंट। अगर कभी कंपटीशन में वो सोचता है कि नहीं भैया कोई जबरदस्त सवाल बनाया जाए तो यहां से ले आएगा। अब आइए मजेदार तरीके से शुरुआत करते हैं। क्रिस्टल लैटिस की कहानी है, किस तरीके से हमें ये बतानी है। तो सबसे पहले आइए बात करते हैं crystallography की। जब बात होती है तो इसका कुछ भी नहीं है, मतलब study of structure of crystal. Crystallography क्या हुआ, किस तरीके से स्टडी करेंगे क्रिस्टल्स को। अब इसमें एक चीज समझिएगा, एक आएगा आइडियल क्रिस्टल, सबसे पहले तो मैं ये लिया हूं, और एक होगा रियल क्रिस्टल। अब ये तो आप समझ गए भाई, आइडियल क्रिस्टल और रियल क्रिस्टल। आइडियल क्रिस्टल क्या होता है, 100% लॉन्ग रेंज ऑफ ऑर्डर है, 100% लॉन्ग रेंज ऑफ ऑर्डर है और सेम चीज के लगातार रिपीटिशन से है। सर ये क्या आपने लफ्ज बता दिए, अब आ जा भाई ध्यान से देखो बच्चों, बड़ा मजा आएगा, जरा ध्यान से सुनना। कोई भी चीज, जब हम एक लैटिस की बात करेंगे तो कोई भी चीज अपने आप को रिपीट करेगी एक बहुत ही लॉन्ग रेंज में, लगातार रिपीट करती चली जाएगी। उस चीज को जो रिपीट कर रही है वो एक बेस यूनिट है जो अपने आप को रिपीट करके एक स्ट्रक्चर बना रही है। जैसे कि एक ईंट अपने आप को रिपीट करती है और दीवार बन जाती है। मेरे भाई जरा ध्यान से समझना, जो अपने आप को रिपीट कर रही है वो बेस यूनिट है, और जो बन रहा है, जो पूरा स्ट्रक्चर बन रहा है थ्री डी में, स्पेस में, जो कवर कर रहा है उसको, वो एक तरह से कहा जाता है स्पेस लैटिस, और जो रिपीट कर रहा है वो यूनिट सेल।
रॉबर्ट हुक साहब एक बड़ी कमाल की स्टोरी बताते हैं, उससे समझ में आएगा। रॉबर्ट हुक साहब ये वही हैं हुक्स लॉ वाले, और ये वही हैं भाई साहब, याद है माइक्रोग्राफिया सेल भाई साहब ने बताया था, बड़ा एक अमेजिंग सा कॉन्सेप्ट है, ध्यान से सुनना। वो एक बार कैनन बॉल के साथ देखने लगे कि चलो मैं जो है यहाँ पर समझूंगा, कैनन बॉल को पैकिंग करा के देखूंगा, ऐसे कराऊं ऐसे कराऊं, पैकिंग कराने लगे कैनन बॉल, कैसे मैक्सिमम स्पेस को ये भर पाएं कैनन बॉल से, क्योंकि इनके दिमाग में था कि नेचर भी बहुत शानदार पैकिंग करती है। आप देखिए, चाहे एक अंगूर का गुच्छा बनाना हो, बड़ी प्यारी पैकिंग करती है नेचर, ताकि एम्प्टी स्पेसेस कम हो, है ना। नेचर कितना प्यारा पैक करती है। तो सॉलिड के अंदर भी, अब इस पूरे विचार को जो मैंने आपके सामने रखा उसको ध्यान से समझना, सॉलिड के अंदर भी पार्टिकल्स को बढ़िया तरीके से पैक होना है, क्लोज आना है, पैक होना है, ताकि वो पार्टिकल बहुत क्लोजली रहें और स्ट्रक्चर के अंदर रिजिडिटी आए, तभी तो सॉलिड होगा मेरे यारों। अब इन सभी विचारों को समझते हैं, यानी एक स्मॉल बेसिक यूनिट अपने आप को रिपीट कर रही है और एक थ्री डी स्ट्रक्चर बन रहा है, टू डी स्ट्रक्चर बन रहा है, कोई दिक्कत नहीं। यहां पर तो आप देख रहे हैं टू डी बन रहा है, अगर बाहर की तरफ ऊपर की तरफ आने जाए तो थ्री डी स्ट्रक्चर भी बनेगा, तो टू डी यूनिट सेल भी पढ़ेंगे और थ्री डी यूनिट सेल भी पढ़ेंगे। और कमाल की बात सोचो, आप कह रहे हो यूनिट सेल जो रिपीट होती है, हुक साहब से मैंने इसको रिलेट करा, हुक साहब ने सेल का नाम भी दिया था, याद है? और यहां पर भी हम उसे क्या बोल रहे हैं, यूनिट सेल। तो अब जरा ध्यान से देखिएगा, एक लैटिस, स्पेस लैटिस की जब बात करते हो तो this is simply is a three D structure formed by the repetition of small units. बस हलवा। और ये जो स्मॉल यूनिट्स हैं जो रिपीट कर रही हैं, इन्हें कहा जाएगा यूनिट सेल्स। हमारी बॉडी बनने में सेल्स यूज होती हैं, इस तरह से अपने दिमाग को थोड़ा सा उलझाना और उसको फिर सुलझाना शुरू करो। उलझे नहीं तो कैसे सुलझोगे, बिखरे नहीं तो कैसे निखरोगे। शुरू करो बेटा, यही आनंद है पढ़ाई का।
सीधे सीधे पॉइंट लिखा दे, सीधे सीधे हमें सिखा दे, हम उसको याद कर लेंगे और सारा बर्बाद कर लेंगे। ऐसे मत करो, मजे से पढ़ो। देखो हमने शुरुआत कहाँ से करी, थोड़ा सा हमने शुरुआत करी आइडियल क्रिस्टल और रियल क्रिस्टल से। क्रिस्टल क्या है ये अब हम समझ गए, जिसके अंदर लॉन्ग रेंज ऑफ ऑर्डर है वो क्रिस्टलाइन है, वो उसके जो हम स्ट्रक्चर को स्टडी कर रहे हैं वो क्रिस्टल है, उसकी स्टडी को crystallography कहा जाएगा। अब हम रियल और आइडियल पे आ रहे हैं। आइडियल के अंदर लॉन्ग रेंज ऑफ ऑर्डर है, रिपीटेड यूनिट सेम है, लेकिन रियल के अंदर ये कहीं जाकर किसी पॉइंट पे कुछ ये जो आइडियल अरेंजमेंट थी, जो रेगुलर रिपीट पैटर्न था, वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया। तो इसमें तो हंड्रेड परसेंट बिलीव कर रहा हूं मैं कि hundred percent long range of order with same repeating units, इसमें कहीं ना कहीं पर क्या आ जाएगा, इंपरफेक्शन। सर ये क्या है इंपरफेक्शन? भाई मेरे परफेक्शन कुछ नहीं है। आइडियल गैस एक परफेक्ट गैस मानी जाती है, सारे रूल फॉलो करती है, लेकिन कोई भी गैस आइडियल नहीं होती। उसी प्रकार से कोई भी सॉल्यूशन अगर हम बात करें तो हम कहते हैं आइडियल ते रियल सॉल्यूशन। वैसे यहाँ हम बात कर रहे हैं आइडियल ते रियल क्रिस्टल। आइडियल क्रिस्टल तो हमें नहीं मिलेगा, रियल मिलेगा, कहीं ना कहीं उसमें कोई समस्या रहेगी। तो अब आइए, ये आ गया हमारा क्या, space lattice three D structure unit cell, जो स्मॉल रिपीटिंग यूनिट है। बस जी आनंद आ गया, जैसे दीवार में ईंट। अब हर ईंट के चारों तरफ, हर ईंट के चारों तरफ जो स्ट्रक्चर रहेंगे, जो माहौल रहेगा वो सेम रहेगा। सरफेस वाली ईंट छोड़ दो। अब दीवार के बीच में कोई ईंट है, उसके इधर भी ईंट है, इधर भी ईंट है, ऊपर भी ईंट है, नीचे भी ईंट है, उसके चारों तरफ ऐसे मामला सेम सा रहेगा। ठीक है। अब हुक साहब भी पता है आपको, रॉबर्ट हुक साहब भी एक ज्योमेट्री के भी बहुत महान ज्ञाता थे, और हम ज्योमेट्री के थ्रू ही क्रिस्टल के स्ट्रक्चर को स्टडी करेंगे। सर ज्योमेट्री तो हमारी वीक थी। अरे परेशान काहे होते हो, ज्योमेट्री वीक से कोई फर्क नहीं है, एक कॉन्सेप्ट समझना है। मान लो हमने बहुत सारी कुर्सियां अरेंज कर दी एक सही ऑर्डर में, एक बड़े से ग्राउंड में कुर्सियां लगी हैं। सोचो जरा, पंद्रह अगस्त का माहौल है, लाल किला मैदान में कुर्सियां लगी हुई हैं। अरे वो वो अब क्या बन गया, एक लैटिस, और कुर्सियां एक तरह से क्या हो गई, वो बेस यूनिट जो अपने आप को रिपीट कर रही हैं। उसकी जगह फुटबॉल होती रेगुलर अरेंजमेंट में, तब भी मान लेते। हमने माना कि यहाँ पर ये एटम्स हैं जो अपने आप को रिपीट कर रहे हैं।
पैकिंग एफिशिएंसी की बात करेंगे तो और समझ में आएगा। इन सभी का एक सेंटर मानो। अरे फिजिक्स में नहीं कहते यार, सेंटर ऑफ ग्रेविटी मान लिया हमने, वो बॉडी के अंदर भी हो सकता है बाहर भी हो सकता है, करते हो ना ज्ञानबाजी। तो यहाँ पर भी हम एक ज्योमेट्री को समझने के लिए इनके सेंटर्स को समझना शुरू करते हैं। अरे वाह सर, ये तो गजब हो गया, ये इसके भी सेंटर ले लो, इसके भी सेंटर ले लो, यानी इफेक्टिवली आप ये कह रहे हो कि लेटिस के कुछ पॉइंट्स ले लो, उनका ऑर्डर देख लो, उन पॉइंट्स पे आप कोई भी चीज़ रख लो बस। लेकिन ये पॉइंट हमने जो लिए हैं ये रेगुलर रहने चाहिए, इसका ऑर्डर बड़ा मस्त रहना चाहिए, लॉन्ग रेंज ऑफ ऑर्डर रहना चाहिए। These are the lattice point, जिसके ऊपर आप जो भी रख लो, जो रखोगे वो बेस यूनिट होगी, उसी के हिसाब से आपका स्ट्रक्चर बन जाएगा, और जो पूरा स्ट्रक्चर बनेगा वो स्पेस लैटिस है। अरे आनंद आ गया जी, ये तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है। अब एक चीज़ देखो बेटा, हमें लैटिस बनाना है, हमने क्या करा, देखा जाए तो ये एक रिपीटिंग यूनिट है, ये अपने आप को रिपीट कर रही है। कैसे देख रहे हैं आप? अब आप टू डी लैटिस देख रहे हैं मेरे साथ, थ्री डी नहीं देख रहे, टू डी में देख रहे हैं। टू डी में कैसे देख रहे हैं? एक वेक्टर ऐसे है जो इसको संभाल रहा है, एक वेक्टर ऐसे जो इसको संभाल रहा है। ऐसे ही आप इसे एक्सटेंड करते जाओ इन वेक्टर्स के अंदर, दो वेक्टर के अंदर आप इसको समझा लेंगे। तो बेसिकली आपने क्या बोला, एक ये ए है, एक ये बी है, एजेस लगा लो ऐसे, ये ए लगा लो, ये बी लगा लो, ये रिपीटिंग यूनिट हो गई। कोई परेशानी? थोड़ा भावना में वो भाव ऊपर चला गया, कोई नहीं। तो ये ए और ये बी दो ही तरीके से चल रहा है, ये टू डी डायमेंशन में हो गया, इनका एंगल हो गया। भाई साहब थीटा, क्या आनंद है टू डी। लेकिन टू डी का खैर कोई खास ज्ञान नहीं चाहिए। टू डी के लिए अगर ज़्यादा पढ़ना है कि भाई ऑर्थोरोम्बिक कैसे इसमें है या टेट्रागोनल कैसे है, टू डी के अंदर ज्ञान प्राप्त करना हो तो वो जो मैं IIT JEE वाली क्लास लूँगा उसको समझना, वहाँ पर ज़्यादा ज्ञान आएगा। तुम्हारे लिए तो आनंद है, ये टू डी हो गया और ये दो वेक्टर हो गए, ये वाला और ये वाला जो संभाल रहे हैं इसको, ये एक लैटिस हो गया। अब एक बालक ने मुझे कहा कि सर ऐसा कैसा लैटिस, हम तो बनाएंगे ऐसा लैटिस, गजब, बिल्कुल आप भी यार सर ऐसा वाला बना लेंगे। मैंने बना लो, काहे परेशान हो। उसमें फिर ये रिपीट हो जाएगी यूनिट, हाँ सही है सर। तो अब ये यूनिट हो गई क्या मेरी यूनिट सेल, इसमें ये यूनिट क्या थी, यूनिट सेल, दोनों ले ली, कोई दिक्कत नहीं। एक बालक कहता है अच्छा सर ये केल, मैं तो ऐसी यूनिट सेल लूँगा इस पॉइंट के चारों तरफ। यूनिट सेल नाट गया ना, मैं नहीं हूँ ऐसा। क्यों जी नहीं है ऐसा? यूनिट सेल कहता है कि भाई मेरी जो इमेज आएगी, मेरी जो सोच आएगी वो लेटिस पॉइंट से शुरू और लेटिस पॉइंट पे खत्म होगी। मेरे प्यार की उम्र हो इतनी सनम, लेटिस पॉइंट से शुरू लेटिस पॉइंट पे खत्म। मतलब इस तरह का लेटिस पॉइंट, लेटिस नहीं, मतलब यूनिट सेल नहीं होगा। लेटिस पॉइंट से ही शुरू होना है और लेटिस पॉइंट पे खत्म होना है।
यानी ये हो सकता है, ये हो सकता है, जैसे ये था, ये नहीं होगा क्योंकि लैटिस पॉइंट से कहाँ शुरू हो रहा है, उसके चारों तरफ हो रहा है। ये बात पल्ले पड़ गई। तो एक चीज ध्यान रखना, ये पॉइंट टू बी नोटेड है, सही यूनिट सेल जो है वो स्मॉल रिपीटेड यूनिट है जिसका टर्मिनल पॉइंट्स जो रहेंगे वो लैटिस पॉइंट्स रहेंगे। बोलोगे तो नहीं रहे, आसान है कॉन्सेप्ट। यूनिट सेल क्या है वो क्लियर है, लैटिस बन जाएगा स्ट्रक्चर वो क्लियर है। आइए जरा अब आनंद लेते हैं एनसीईआरटी बाबू हमसे क्या कह रहे हैं। भैया you must have noticed when tiles, add note तो नहीं है ना, चलिए, you must have noticed that when tiles are placed to cover a floor a repeated pattern is generated. अरे टाइलें नहीं देखी फर्श पे, बस वही। If after setting tiles on floor we mark a point at some location in all the tiles, center of the tile, आहा आनंद, and see the marked position only ignoring the tiles. अरे गुरु वही आ गया सेंटर पॉइंट पे, अरे लेटिस पॉइंट बता रहा है ये, काहे घबरा रहे हो। We obtain a set of point. This set of point is the scaffolding on which pattern has been developed by placing tile. अरे कभी नोटिस करना, मान लीजिए हमारे कारपेंटर साहब चाह रहे हैं कि वाइट बोर्ड लगाना है मान लो इस दीवार पे, तो क्या करेंगे वो वो पॉइंट लगा लेंगे बोर्ड के साथ कि यहाँ यहाँ कील ठोक रहे हैं। अरे यही तो लेटिस पॉइंट है गुरु, उन्हीं लेटिस पॉइंट पे तो व्हाइट बोर्ड चिपका देंगे, वो सीधी सी बात है, हाँ या ना। अरे शर्ट वर्ट बना रहे हो तो हमारे जो शर्ट बनाने वाले भाई साहब हैं वो उसमें पॉइंट मारते हैं, देखो यहाँ से यहाँ काटेंगे, हाँ या ना, यही तो है भाई। तो अब हमने क्या करा, पॉइंट रख लिए कि इन इन पॉइंट्स के ऊपर हमारा स्ट्रक्चर प्लेस हो जाएगा। वो पॉइंट लेटेस्ट पॉइंट है, जो रख लोगे वैसी चीज बन जाएगी, आनंद है बिल्कुल। तो सेंटर ऑफ द टाइल हो गई, and see the mark position only ignoring the tile we obtain a set of point. तो लेटिस पॉइंट वो ज्ञान की धारा है जिसके ऊपर आप कुछ मोटिव या कुछ बेस यूनिट रखते हो। सीधी सी बात है, इसमें सोचने की क्या बात है। The scaffolding is a space lattice on which two-dimensional pattern has been developed by placing a structural unit on its set of point. Clear? The structural unit is called basis or motif. भाई नोट कर ले इसको। When motifs are placed on point in space lattice, a pattern is generated. वो तो होना ही है, पैटर्न, ज्योमेट्रिकल पैटर्न आएंगे। A pattern in a crystal structure, motif is a molecule, atom or ion. अरे भाई एम, बता चुका हूं पहले, एटम, आयन और मॉलिक्यूल। अब एक चीज गजब की ध्यान रखना गुरु, हमारे जैसे एच आई हमने बताया था ना, एच आई हो गया या एच टू हो गया, तो वो तो इन लेटेस्ट पॉइंट पे टाइल के स्थान पे लगा सकते हैं। लेकिन अगर NaCl है तो आयन कह रहा हूं मैं यहाँ पर, यानी Na प्लस एक जगह आएगा, Cl एक जगह आएगा, HI अकेला ही आ जाएगा लेटिस पॉइंट पे, H2 अकेला ही आ जाएगा लेटिस पॉइंट पे, Na प्लस अकेला इधर आएगा, Cl माइनस एक आयन आएगा, दोनों मत चिपका देना गुरु। इसीलिए क्रिस्टल्स की फैमिली होती है, जैसे NaCl है वो FCC स्ट्रक्चर में रहेगा, तो उसमें Na जैसे मान लो आ, अलग पोजीशन ले रहा है। अभी सर FCC, हाँ ये क्या है, <laughs> अच्छा ठीक है पहले समझा लूँ फिर आता हूँ। लेकिन ये तो समझ में आ गया कि लैटिस पॉइंट के ऊपर ये जैसे ये है HI हो गया, H2 हो गया, यानी कि एटम ते मॉलिक्यूल ये तो बैठ जाएंगे, बट जैसे कोई आयनिक क्रिस्टल है जैसे कि Na प्लस Cl माइनस, वो पूरा नहीं बैठेगा, उसका एक आयन बैठेगा एक लैटिस पॉइंट पे, ठीक है। हाँ सर कुछ भेजे में तो गई, हाँ टेंशन नहीं भाई। A pattern is generated in crystal structure. Motif is a molecule, atom or ion. A space lattice, uh, also called a crystal lattice, is the pattern of point representing the location of these motifs. ठीक है जी, कोई दिक्कत तो नहीं। अब देखो बाबूलाल ने क्या करा, ये ऐसे uh, जो है वो मच्छर मारने का रैकेट लगा दिया यहाँ पर ना, इस लैटिस पॉइंट पे, बस आनंद ले ले। चलो जी ठीक है। When in plane motif place, uh, when we place motifs in an identical manner on point of space lattice, we get crystal structure. बड़ी सीधी सी बात है जी। लैटिस है जी, लैटिस भी है जी, ये वही वाला है भाई साहब, ऐसे वाला जोड़ दिया होगा ना जो मैंने ये बनाया था अभी, कहाँ गया ये वाला, खत्म। ठीक है, चलो आनंद आ रहा है बिल्कुल ही, आ जाओ जी। In in the case of crystalline solid, space lattice is a three dimensional array of points. हाँ वो तो ऑब्वियसली बात है, स्पेस में थ्री डायमेंशनल होगा। अब थ्री डायमेंशनल होगा तो कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, कैसे करेंगे? अरे बिल्कुल आसान है, बिल्कुल आसान है। देखिए जी आनंद लेते हैं। हमेशा ध्यान रखना ये जो एजेस होंगे ये ऐसे चलेंगे आरोही क्रम में। आरोही मतलब असेंडिंग ऑर्डर, यानी सबसे छोटे वाले को ए लोगे, उससे बड़े को बी और सी। हमेशा ध्यान रखना आ, ये जो हाइट होगी इसको सी से रिप्रेजेंट करना है, और बाकी इनको तो जो मर्जी कर लो, ए बी नीचे कैसे भी कर लो, कोई आफत नहीं आ रही है, तो बेस है ना। हाइट जो है वो हमेशा सी से होगी भाई साहब। और गजब, इनके बीच का एंगल कैसे लेंगे बाबू? अरे बड़ा आसान, देखो भैया ए और बी के बीच का एंगल जो है, अब देखो जैसे A B C alpha beta gamma, तो ए और बी के बीच में ले लो गामा, बी और सी के बीच में ले लो अल्फा, ए और बी के बीच में ले लो बीटा, सॉरी ए और सी के बीच में ले लो बीटा, यानी इसके बीच में ले लो क्या गामा, इसके बीच में ले लो क्या बीटा, और तुम्हारा यहां पर ले लो अल्फा।
खत्म कहानी, छल्ला तो निशानी, क्या दिक्कत है, आसान। ये प्रेजेंटेशन ध्यान रखना। अब अगर ऐसा है तो लैटिस को देख लेते हैं। Each point in a lattice is called lattice point और लैटिस साइट, पता है हमें, कोई ज्यादा ज्ञान की जरूरत नहीं। Each point in crystal lattice represent one constituent particle which may be an atom and molecule और एन आयन। बस इसी को बोलते रहो, गाते रहो, है ना। Lattice point are joined by straight line to bring out the geometry of the lattice. चलो जी नमस्ते। अब मैं मेन एक चार्ट बताऊं पहले आपको, उससे जल्दी हो जाएगा। ये जो बना हुआ है ना, ये एक्चुअली सात हम देखते हैं क्रिस्टल सिस्टम है, यानी अरेंजमेंट सात क्रिस्टल सिस्टम कैसे भी। अरे यार देखो बड़ा आसान गुरु, अगर टू डी देखोगे ना तो टू डी में क्या देखोगे, या तो ए बराबर है बी के और थीटा जो है इनका या तो वो 90 होगा या थीटा 90 नहीं होगा, यही तो कंडीशन है। या ए बराबर नहीं है बी के और थीटा होगा 90 या थीटा नहीं होगा 90। अब टू डी की तो उसने बात ही नहीं करी, नहीं तो मैं बताता आपको इसमें। अब वो तो बेचारा घुसी किसमें गया, थ्री डी में, क्यूबिक श्यूबिक सारे ये। इसको याद करने का तरीका, इसमें सात टाइप के क्रिस्टल सिस्टम बनेंगे। अब देखो बेटा, इसको ऐसे याद करते हैं, आई कल, मतलब जैसे कि क्यूबिक, मोनोक्लिनिक, ट्राइक्लिनिक, यहाँ पर रोम्बोहेड्रल, टेट्रागोनल, हेक्सागोनल, तो ये सफिक्स हैं इनके, एक और अल और ये वैसे। बस अब वही टेबल याद कैसे जी, आओ जरा आनंद लेते हैं। पहले क्या करो, एक वाले ढूंढो, एक वाले, ये क्यूबिक है, क्यूबिक तो सबको पता है, आनंददायक है क्यूबिक तो भाई साहब। क्यूबिक आनंददायक कैसे है जी? अरे बड़ा आसान, इसके तीनों एजेस भी बराबर हैं और तीनों जो है एंगल भी बराबर हैं, ये 90 डिग्री के हैं। ये क्या ज्ञान हुआ सर? हमारे यार पैरामीटर हैं ये, हमने कहा ना पैरामीटर, हमने लास्ट क्लास में भी देखे थे भाई साहब, क्रिस्टल सिस्टम के पैरामीटर होते हैं। मित्रों कमाल की बात ये है, तीनों एजेस सेम है, तीनों एंगल सेम है, एंगल सारे 90 हैं, भाई साहब क्या सिमेट्री है, और ये क्यूबिक है। अब बाकी जितने एक वाले हैं सब में आप एक चीज देखें, ये ऑर्थोरोम्बिक है, ये मोनोक्लिनिक है और ट्राइक्लिनिक है, इन सब में एजेस बराबर नहीं है। अरे सर गजब, यानी क्यूबिक, ऑर्थोरोम्बिक, मोनोक्लिनिक, ट्राइक्लिनिक सब में सिर्फ क्यूबिक को छोड़ दो तो बाकी सब में एजेस बराबर नहीं है। अरे गजब याद हो गया सर। तो क्यूबिक, ऑर्थोरोम्बिक, मोनोक्लिनिक, ट्राइक्लिनिक, सारे एक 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 एक। अरे GAURAV SHARMA, सौरभ शर्मा, राकेश शर्मा, अलो जी दयानंद शर्मा, सब सारे शर्मा हो गए। राकेश यादव, दयानंद यादव, राजेश यादव, सौरभ यादव, सारे यादव हो गए।
जुनैद खान, आमिर खान, शाहरुख खान और आम-, आ, सलमान खान, सारे खान हो गए, वैसे ये सारे एक हो गए, क्या परेशानी है। क्यूबिक में तो भाई साहब एज भी बराबर है सारी, अते तुहाडे एंगल भी बराबर ने, मतलब एंगल भी सारे 90 हैंगे। सर कलर मज़ा नहीं आ रहा, ये लो फिर ये ले लो, उसमें क्या है। अब ऑर्थोरोम्बिक में आ जाओ भाई साहब। अब हमने क्या बताया था, एजेस बराबर खाली क्यूब के हैं, बाकी सबके देख ले, ऑर्थोरोम्बिक हो, मोनोक्लिनिक हो या ये हो, दिखा दो बालकों को, ये है, एजेस बराबर नहीं है, एजेस बराबर नहीं है, एजेस बराबर नहीं है, लिख दो भाई साहब फटाफट। ए नहीं बराबर बी के, नहीं बराबर सी के, ए नहीं बराबर बी के, नहीं बराबर सी के, ए नहीं बराबर बी के, ये लो। अच्छा, क्यूबिक और ऑर्थोरोम्बिक में सिर्फ एजेस का डिफरेंस है, एंगल दोनों इसके भी, इसके भी 90 है। कहाँ गया देखो, ये, ये भी 90, खाली एजेस का डिफरेंस है, एंगल इसके भी 90 है। तो सात क्रिस्टल सिस्टम में से दो तो याद हो लिए। एजेस का तो पैरामीटर सबका समझ में आ गया, एक वालों में खाली क्यूबिक के तीनों एजेस बराबर हैं, बाकी के, बाकी तीनों एक के तीनों एजेस बराबर नहीं है रहे। अब क्लिनिक का मतलब क्या होता है? क्लिनिक का मतलब भाई साहब हमारे crystallography में होता है 90 ना हो, क्या ना हो, 90 ना हो, क्लिनिक 90 ना हो, तो एंगल 90 डिग्री ना हो। मोनोक्लिनिक एक एंगल 90 ना हो, ट्राई क्लिनिक तीनों 90 ना हो, तीनों 90 ना हो तो ये लो जी, कहाँ गया, कहाँ गया ट्राई क्लिनिक, तीनों 90 नहीं है भाई साहब। ये जो गुरु घंटाल है ट्राई क्लिनिक, ये मोस्ट एसिमेट्रिक हो गया, ना तो इसकी भुजाएं बराबर हैं, मतलब ना तो इसके एजेस बराबर हैं और ना ही गुरु के एंगल बराबर हैं, अलग ही प्राणी है। एग्जाम्पल रट लो रे फटाफट, A two C R two O seven है सर, कॉपर सल्फेट का फाइव एच टू है, एच थ्री बी ओ थ्री है, यानी बोरिक एसिड वाला कहानी हो गई। हाँ सर याद हो गया है ना, तो हो गया याद, ट्राइक्लिनिक भी हो गया। अब मोनो एक, यानी अल्फा और गामा तो 90 है, बीटा नहीं है, क्योंकि मोनोक्लिनिक था ना, एक क्लिनिक है, यानी एक 90 नहीं है। ले हो गए भाई, एक वाले याद हो गए गुरु, है ना। अब आ जाओ फटाफट, रिकॉर्डिंग में सही चल रही है, चलो बढ़िया, आ जाओ भैया। अब क्या था, अल वाले, एक वाले हो गए ना, अल वाले देख देने। टेट्रागोनल, ये तो समझ में आ रहा है भाई साहब, ये स्क्वायर भाई का बात था टू डी में, यहाँ खाली क्या है देखें, भुजाओं में ए और बी तो बराबर है, सी बराबर नहीं है, सी अलग है, एंगल सारे सेम है इसके भी। अब देखना जरा, टेट्रागोनल हो, हेक्सागोनल हो, टेट्रागोनल हेक्सागोनल, ये रहा ट्राइगोनल, तो इसमें देखना टेट्रागोनल और हेक्सागोनल, इनकी भुजाएं ए और बी बराबर हैं, सी बराबर नहीं है।
अभी आ गया गोनल। तो पैरामीटर जो एजेस का था वो समझ में आ गया, ध्यान से देख लो। टेट्रागोनल, ठीक है, हेक्सागोनल, रोम्बोहेड्रल में और ट्राइगोनल, ट्राइगोनल इसमें तीनों बराबर हैं। ट्राइगोनल सुनते आए हो बचपन से, खत्म। तो इसमें अगर देखा जाए पैरामीटर्स में खाली क्यूबिक में तीनों सेम थे, बाकी में तीनों सेम नहीं थे। अल में देखा जाए तो टेट्रागोनल में, हेक्सागोनल में, यानी खाली ट्राई, देखो ट्राई टेट्रा हेक्सा, ट्राई में तीनों बराबर हैं जो पहला लिख लिया ट्राई, और बाकी दोनों में एक बराबर नहीं है। एंगल देख लो जी, अब देखो टेट्रा में तीनों बराबर, हेक्सा में दो बराबर और रोम्बो में दो बराबर 90। फर्क ये है टेट्रा में तीनों 90 हैं। क्लियर है? देख लो, फिर देख लो, टेट्रा कहाँ गए? टेट्रा में तीनों 90 हैं और हेक्सा में दो 90 हैं और रोम्बो में दो 90 हैं, एक नहीं। लेकिन हेक्सा में एक चीज ध्यान रखना, गामा 120 है। और यहां पर बस खत्म। तो ये सेवन क्रिस्टल के टाइप आपके हमने समझा दिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। एग्जाम्पल आप याद करेंगे, ठीक है, ये सब हैं। देखो अब ये, अब हम ज़रा एक चीज़ और समझा दें। ये तो हमारे सेवन क्रिस्टल टाइप के बेसिस पे बता दिए हमने, है ना, seven primitive unit cell and their possible variations. अब आ जाओ, यूनिट सेल को हम दो ब्रॉड कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। एक प्रिमिटिव, जब सिर्फ कॉर्नर पे ही हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल हों, और अदरवाइज बॉडी सेंटर, यानी कि कॉर्नर पे भी, अभी सब समझा देता हूँ। ये आप बेसिकली तीन टाइप के यूनिट सेल्स को बहुत ज़्यादा पढ़ेंगे। नंबर वन है Simple cubic cell. Cell is the structural and functional unit of life. <laughs> Cell is the repeated unit which will form a crystal lattice. ठीक है, any problem with this? Very easy. अब ये क्यूबिक फॉर्म में बनाएंगे हम, क्योंकि सिंपल क्यूबिक ही है। यार हमारी ड्राइंग जो है ना जरा वो बड़ी क्लासिक है, चलो समझ जाना यार गुरु, क्या टेंशन है। बोर्ड वोर्ड पे फ्री बन जाता है, यहाँ नहीं बन रहा। बन गया, इतना भी कोई बुरा नहीं बना। इसमें क्या कहानी है, हर कॉर्नर पे एक पार्टिकल को बैठाना है। दरअसल है क्या गुरु, ये ज्योमेट्री बनाई है, पार्टिकल आके नहीं बैठ गए इसमें। अब इसके पीछे भी, क्योंकि थ्री डी था ना तो उसके पीछे भी था, तो ये एक्चुअली में क्या है, ये फ्रंट वाला है, ये बैक वाला, इसको जोड़ दिया, इन दोनों के सेंटर को जोड़ दिया, इन दोनों के सेंटर को जोड़ दिया, इसे यहाँ से अलाइन कर दिया, इसे यहाँ से कर दिया, फिर इधर, फिर इधर, फिर ऐसे करा है, फिर इधर, है ना, फिर ऐसे करा है। तो ये बेसिकली आगे पीछे के जो जो हमने जोड़े हैं ये वो है, ये वो स्ट्रक्चर बन के आया है, ये ऐसे। और हमने इस ज्योमेट्री को स्टडी करा है फिर एक्चुअली में। तो इसलिए ये मत सोचना कि हमने पहले क्यूब बनाई थी उस पर आके एटम बैठे थे, नहीं, एटम्स को हमने मान के उसके सेंटर को जोड़ा है। वही यार लेटेस्ट पॉइंट नहीं बताया अभी, तो वही दिमाग लगाओ ना, परेशान क्यों हो जाते हो, इजी रहो। अच्छा जी, बहुत अच्छी खूबसूरत बात है। अब जरा एक चीज़ सोचते हैं, एनसीईआरटी में बढ़िया स्ट्रक्चर बना हुआ है, वैसे हम चाहें तो इसको मॉडल वॉडल सिस्टम के साथ बड़े भाई साहब थ्री डी के अंदर तूफान मचा के कर सकते हैं। जरूरत क्या है बे, दिमाग नहीं है क्या, इमेजिनेशन नहीं कर सकते हो? देखो जरा, ये लैटिस स्ट्रक्चर बन रहा है, लॉन्ग रेंज स्ट्रेच हो रहा है पूरा। ये एक यूनिट सेल है, देखो जी, ये अपने आप को रिपीट कर रही है, है ना, ऐसे भी। अब ध्यान से देखो गुरु, ये एक लैटिस पॉइंट है, यहाँ पर एटम है, ये एटम इस क्यूब के साथ भी है, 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 और इसके ऊपर की जो लेयर आएगी उसके साथ भी होगा। देखो कैसे, इस वाले को देखो, इस वाले क्यूब के साथ है जो इधर है, ये वाला जो दिख रहा है, इस वाले क्यूब के साथ है जो दिख रहा है, है ना, पीछे वाले इस क्यूब के साथ भी लगा हुआ है, इस क्यूब के साथ भी लगा हुआ है, और ऊपर वाले भी चार हैं। तो अकेला एटम चार क्यूब आ, नीचे अपने साथ में और चार उसके ऊपर, यानी बेसिकली आठ क्यूब से अटैच्ड है। तो एक सिंगल एटम जो कॉर्नर पे अवेलेबल है, it is shared by eight cube. बहुत बढ़िया जी। तो नाउ अपनी एक क्यूब के अंदर कितना कंट्रीब्यूशन है इसका, Contribution of the atom present at the corner will be 1 by 8। और ऐसे कितने एटम है भैया? 8। तो नेट इफेक्टिव क्या हुआ? एक ही तो हुआ। अब वही हुआ, आप 8 घंटे पढ़ने बैठे, अब जैसे गौरव सर का लेक्चर आ रहा है भैया, बैठ गए यूट्यूब पे, 1-2 मिनट देखा, फिर यूट्यूब पे कुछ और देख रहे हैं, आजकल तो शॉर्ट्स भी आ रहे हैं, चलो थोड़ा मोटिवेशन लेते हैं, चलो थोड़ी स्ट्रेटजी बनाते हैं, आओ चलो एक गाना सुनते हैं। अब इतने में व्हाट्सएप पे आ गया, चलो फटाफट टेलीग्राम डालते हैं, चलो गौरव सर से यही पूछते हैं कि पीडब्ल्यू छोड़ दिया क्या? अरे छोड़ा नहीं है, मैंने पहले ही बता दिया भाई साहब। देखो, I am a visiting faculty, whether it is PW और भी कई जगह विजिटिंग फैकल्टी हूँ मैं। एज एंड व्हेन रिक्वायरमेंट होती है, कोई बैच आता है, कुछ आता है, तो हम उसमें चले जाते हैं। फुल टाइम मैं कहीं जॉब नहीं पसंद करता हूँ। और मैं आपसे भी कहता हूँ करियर बनाओ, क्योंकि अगर ये जॉब हो जाएगी ना भाई, पढ़ाना मेरी जॉब हो जाएगी, तो उसका मज़ा ख़राब हो जाएगा मेरे साथ। वो कहते हैं ना, एक सिंगर है, वो गाना गा रहा है, अब वो किसके लिए गा रहा है? अपने लिए गा रहा है, अपने मन से गा रहा है, या बाउंड हो चुका है कि इतना गाएगा तो इतने पैसे मिलेंगे, वो फ़र्क पड़ जाता है। तो जैसे ही कोई बैच ऐसा होगा बिल्कुल आ जाएंगे, इसमें क्या, इसमें कौन सी तूफानी बात है। तो अब contribution of the atom present at the corner, ये आठ इंटू वन बाय आठ, वन हो गया जी। 8 घंटे पढ़ने बैठे थे, 1 घंटा ही हुआ, क्योंकि 8 जगह दिमाग लगा हुआ था। खाना क्या खाएंगे, अरे ये क्या हुआ, अरे वो जो कौन सा फैमिली मैन का नया कोई वो चीज़ आ गई है जी, वो देखेंगे, अरे उसमें तो ये बताया उसने, हाँ, अरे यार focus on your own work, क्या रखा है इन सब में। तो contribution of the atom present at the corner, कहने को 8 एटम थे बट 8 8 जगह बटे हुए थे, तो इफेक्टिवली 1 हुआ। इसे कहते हैं rank of the unit cell. तो this is rank of the unit cell represented by Z। तो इसका Z डिजाइनर Z होता है, ये इज 1। क्लियर है भाई लोगों? रिकॉर्डिंग मस्त, हाँ जी, चलो आगे बढ़ाएं जरा। देखो एक चीज़ और ध्यान रखना, वैसे तो हमने टाइम टेबल बना ही दिया है, लेकिन कई बार क्या होता है बेटा, मैं कोई रिसर्च पेपर पढ़ने बैठ गया, आ, या अभी 2 दिन पहले तो हमारे ऑडियो भाई साहब बुरा मान गए थे, हमने कोई दूसरा माइक भी मंगवाया है खैर अभी तो, या कभी कोई रिसर्च पेपर पढ़ने बैठ गया, किसी चीज़ के ऊपर पढ़ रहा हूँ मैं, तो उसकी वजह से समवॉट कभी कभार लेक्चर में ऊपर नीचे टाइमिंग में हो जाएगा, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन वैसे लेक्चर आपके लगातार रूटीन में चलेंगे। मैंने कहा ही था, बढ़िया। और एक और चीज़ कर रहा हूँ, मैं सोच रहा हूँ, हमारे जानकार भी हैं, अगर वो इसको एक सारे लेक्चर्स को कंबाइन करके एक जगह दे दें, क्योंकि यूट्यूब में ढूंढने में दिक्कत होती है ना, तो वो भी बढ़िया रहेगा। उसके ऊपर बात चल रही है मेरी, देखते हैं। तो सिंपल क्यूबिक सेल हो गई भाई साहब, आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि body centred cubic cell. Body centred क्या है भाई? देखो एक बात सोचना बच्चों, जैसे मैंने सिंपल क्यूबिक सेल बताई है, अब जैसे सिंपल क्यूबिक सेल होती है, और एक एग्जांपल लेते हैं, मैं हमेशा कहता हूँ मैं, पुलाव है जी बढ़िया, मटर पुलाव बन रहे हैं हमारे साथ, वेजिटेबल पुलाव बन रहे हैं हमारे साथ, बिरयानी बन रही है भाई साहब। इन सभी के अंदर एक चीज़ बेसिक है, एक चीज़ कॉमन है जो रहेगी, अरे वो है सिंपल राइस। हाँ या ना? ऐसे ही चाहे बॉडी सेंटर्ड हो चाहे फेस सेंटर्ड हो, हमारे यार सिंपल क्यूबिक तो दोनों में आएगा। अच्छा जी, हाँ जी, इसका मतलब आइए फिर से भयानक ड्राइंग बनाएं, समझ जाना बच्चों। देखो अब हम बहुत बड़े कोई आर्टिस्ट तो है नहीं। अब ये तो कॉर्नर वाले एटम तो रहेंगे रहेंगे आनंद के साथ, इन सबके साथ एक एटम बॉडी सेंटर पे भी आ जाएगा। हमारे यार अब एक चीज सोचो, कॉर्नर पे एटम है और सेंटर में हम बैठ गए, कॉर्नर वाला तो आठ क्यूब से अरेंज हो रहा था, लेकिन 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 थोड़ा साफ करें इसको, हाँ अब देखना, जो एटम इस क्यूब के अंदर है बीच में, वो तो किसी और से शेयर नहीं हो रहा ना। किसी को लेकर हमारे दिल में बहुत गहरे जज्बात हैं, वो जज्बात तो हम किसी और से शेयर नहीं कर रहे। हमेशा ध्यान रखना दोस्त, ये जो नकली मोहब्बत होती है ना कि he is my boyfriend, he is my girlfriend, social media पे ये और वो जो हम I love you और फलाना ढिमकाना कहते हैं, वो दिखावा है। जब असली मोहब्बत होती है ना तो उसको दिल से महसूस किया जाता है, उसको शेयर नहीं किया जाता। पंकज उधास साहब का एक बहुत प्यारा गाना हमने बचपन में सुना था, आज तक फेवरेट है कि और आहिस्ता कीजिए बातें, धड़कने कोई सुन रहा होगा। आजकल तो सोशल मीडिया पे हल्ला मचाया जाता है हैप्पी एनिवर्सरी, वो मोहब्बत इस गहराई तक जाती है। मोहब्बत जो होती है वो बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक सेल का सेंटर में बसा हुआ एटम होता है, वो किसी से शेयर नहीं होता, वो कंप्लीटली उसी क्यूब के लिए होता है। तो दोस्तों Contribution of the atom present at the center complete one, और कॉर्नर वालों का तो आ ही रहा था, उनका ही वन था, तो टोटल कितना हो गया बेटा? टू। तो इसका रैंक कितना हो गया? टू। तीसरी पे आ जाते हैं। क्लियर है ये? वैसे सिंपल क्यूबिक सेल पहली, दूसरी बॉडी सेंटर पढ़ ली, तीसरी पे आ रहे हैं फेस सेंटर। अब कितने फेस होते हैं बाबू क्यूब में? कमरे में बैठे हो देख लो, एक दो तीन चार पांच छह, छह फेस। अमा यार कमरे की जो दीवार जिस पे गेट है, मान लो जैसे हमारा इस तरफ गेट है जी, और ये गेट खुलता है दूसरा कमरा आ जाता है। अब हम इस पे खड़े हो गए जाके, आधे हम उस कमरे के लिए हैं, आधे हम इस कमरे के लिए हैं। तो चित्र बना के हम और ज़रा टाइम ज़ाया नहीं करेंगे अब। तो कंट्रीब्यूशन, बच्चे कह रहे हैं सर बनता बनता है नहीं चित्र, टाइम जाया क्या करोगे, तो भाई बना दिया ना दो। Contribution of the atom at face half हो गया, और कितने फेस हैं भैया? सिक्स, तो थ्री हो गया। और कॉर्नर वालों से तो आ ही रहा है, तो हो गया फोर, तो जेड हो गया फोर। तो I hope, हाँ ठीक है। तो आज हमने जो ज्ञान आपको दिया है उस ज्ञान में टाइप्स ऑफ यूनिट सेल आप लोगों ने देख ली हैं, सेवन क्रिस्टल सिस्टम देख लिए हैं, कैसे आप समझेंगे लैटिस पॉइंट क्या है, कैसे आपने देखा स्पेस लैटिस, यूनिट सेल, ये सब, और सेवन क्रिस्टल सिस्टम।
जिनको आप एग्जाम से पहले भी एक बार रिवाइज कर लेना बस। तो भैया आज की सभा यहाँ समाप्त करेंगे। होपफुली अब नेक्स्ट क्लास के अंदर हम डेंसिटी और पैकिंग एफिशिएंसी का ज्ञान लेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे, मज़ा आएगा। क्वेश्चंस तो हैं ही एनसीईआरटी के, फिर एक बार वो करेंगे, मेरे ख्याल से डिफेक्ट्स के आसपास क्वेश्चन आ जाएंगे, एनसीईआरटी के सारे करेंगे। और आई थिंक ऑनलाइन एग्जाम्पलर भी अवेलेबल है तो उसका भी उठा लेंगे, सारे क्वेश्चन solid state के एग्जाम्पलर से भी कर लेंगे, है ना, तो आनंद आ जाएगा। चलो बच्चों, तो आज की सभा यहाँ समाप्त करते हैं। होपफुली समझ में आया होगा आपको। टेक केयर। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है कर लो भाई, इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अब हम जैसे ग्रुप अपने वो क्या होता है वो कम्युनिटी टैब, तो हमारे दोस्तों ने कहा, बच्चों ने कहा कि कम्युनिटी टैब में वही देख सकता है सर जिसको तो आपने सब्सक्राइब करा रखा है, बोलते नहीं हो यार, बोलें क्या मतलब, ठीक है अब, अब जिसको करना है वो सब्सक्राइब कर लो भाई, पढ़ना है सीरियसली तो अब कोई वैसा तो है नहीं, है ना। चलो ऑल द बेस्ट, मिलते हैं बच्चों।